जवल्पूर पुलिस और क्राइम ब्रांच टीम को एक साथ तीम बड़ी सफलताएं हाथ लगी है जहां एक और पांच लाग की इसमैक सहीत एक तसकर को ग्रिफतार किया गया है वही दो बड़ी बारदातों का खुलासा किया गया है पुलिस पकड़े के आरोपियों से पूश्तास कर रही है एक साथ तीम खुलासा करते हुए जवल्पूर स्पी अमिच सिंग ने बताया कि जवल्पूर क्राइम ब्रांच एवां माड़ोताल पुलिस में सैयुक्त रूप से कारवाही करते हुए बाइपास रोड में मुख्बीर सिंगी सूचना पर दविश देते हुए मादक पदात इसमैक की तसकरी में लिप्त बालारांग गुपता निवासी दालमंडी थाना शुवासरा जिला मंसोर को उस समय ग्रिफतर कर लिया जब ग्राहा के इंतिजार में खड़ा था जिसके कबजे से पांच लाग रुपे कीमत की पचास ग्राम इसमैक जफ्त की गई है पुलिस आरोपी के खिलाफ एंडी पीएस एक्ट के तहत करवाही करते हुए उससे पूर साश कर रही है पांच लाग है उनको अरस्त किया गया है यह जैसा कि मैंने आपको कहा था से पहले जब इसमैक की कारवाई की गई थी इसकी जड़ पर अटाइक किया जा है हमारे आप जो भी सप्लाई हो रही थी वो मंसौर रतलाम और नीमच का नाम आ रहा था से पहले जब हमने 100 गराम के करीब स्मैक पकड़ी थी उसमें भी जो सप्लाई हुआ था वो रतलाम पे हुआ था यह जो पालाराम गुटता है यह तुवासरा ठाना का रहने वाला है ज करेंगे कि लोकल किन कि लोगों से इसका संबल था किनको यह सप्लाई दिया करता था यह जो हमारी कारवाई है वो लगातार चलेगी अभी तक लगबग जबलपुर एसपी अमिस सिंग ने दूसरा खुलासा करते हुए बताया कि ओमती थाना अंतरगत विक्टोरिया अस्पतार के पास इस इलेक्ट्रोनिक्स दुकान में हुई बड़ी चोरी का खुलासा कर दिया गया है चोरी करने वाला कोई और नहीं बलकि दुकान में काम कर करने वाले करमचारी ही निकला है पुलिस ने प्रकरण में तीन आरोपियों को गरिफ्तार कर लिया है जिनके कबजे से चुराई हुई 15 एलेडी टीवी सहीट अन्य विविन कंपनियों के समान जब्त किये गए हैं और दीन करस चुरेश किमार हासवानी हवानी पेडर्स हेट्रिया हासदाल के सामने चाना उंती में इसकी दुबान है इनकी दुबान से चर्छाब का मिलान किया कुदू फंदा एलेडी टीवी जिसमें चार एलेडी कंपनिया से लिधा इंजेक्स किया है पैरा सोनी कंपनी की है अलग-अलग कंपनी यूं की यह बड़े सातिर हैं उनकी दुकान पहीं गाम करते हैं तो बड़ा वासिंग मशीन का डिबा वोता है जब गगाहां का आता है तो वासिंग मशीन इसको दे रेते हैं और डिबे में ये जो एं इसमें मात्रपूर भूमी का निभाई है, वो क्राइम ब्रांच और उंकी खाने निभाई है, इसमें तीन आउपी है, प्रमोथ, ये मदनमाल का रहने वाला, जीजेंद्र केवर्ट ये कांच करता है, संजयूर्फ, संजू चौधरी, ये सुहागी का रहने वाला है, निशिक जवलपूर स्पी अमिस सिंग तीसरी वारदात का भी खुलासा करते हुए बताया कि पनागर हाईवे पर कट्टा चाकू अड़ा कर मोबाईल वा नगदी कार ट्रक की लूट वड़कैती करने वाले चार रूटेरियों को पुलिस ने गिरिफ्टार किया है, जबकि एक फरा पर घटना में प्रयुक्त होंडा साइन मोटा साइकिल एक देसी कट्टा तीन चाकू जबत किया गया है यह प्राइवे पे लगातार सिकायते आ रहे हैं जी, पनागर में वहाँ पर ट्रक राइवरों को जो दूसरे स्केट के हैं उनके साथ मार्कीद करके पैसे की चनेपी की जा रहे हैं इसमें DSP प्रोवेशनल्स जो वहाँ पर प्राणा प्रभारी हैं जुर्दे साथ इनकी टीम में और इसे सुछे टायरंगर की टीम में काम किया है जैसे ही सुछना मेली कत्ताल रिस्पॉंड किया गया है इसमें चार आरूपी को अज़स किया गया है अभिशेख पिता क्यों कुमार केवर्ट संतेष संतोस उस लालन केवर्ट अब उस बेटु केवर्ट उसी लाल केवर्ट यह सभी पनागर के रहपुरा के हैं इनके पुराने रिवार्ट भी हैं इन्होंने एक ट्रक छीना था जिसमें 540 बोरी सेमेंट थी एक कार इन्होंने लुटा था उसी दिस जिसमें अस्थानी लोग सफर कर रहे थे इनकी जो वार्टाथ है वो एक फिक्स टाइम पे फिक्स गूट पे होती है और वहां से लगातार सिकायत है आ रही थी अभी हम इनको रिमार्ट पर लेंगे और इसके पूतास करेंगे तो और भी जो हमारी पुरानी वार्टाथ हाईवे पे रॉबरी की है हाईवे साइड राबरी की उसका भी फ्लासा होने के सम्झाव ना है